हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। सभी को जय मसीह की। स्वागत है आपका मेरे चैनल Jesus First में। प्रियो, हम बात करेंगे आज Vicky Thomas की, जिसने कुछ दिन पहले bajindwrsingh जी को धमकी दी थी कि वो अपना सिर काट के इसके सामने लेकर आएँ और फिर उसे जोड़ के दिखाए तो ये bajindwrsingh जी को मानेगा कि वो एक देवता है या कुछ भी। ऐसी मैंने वीडियो एक पोस्ट की थी, आप सभी ने वो वीडियो देखी होगी। तो अब जो आज की न्यूज़ में आया है कि Vicky Thomas को ईसाई होते हुए भी करते हैं सिक्खी का प्रचार, धमकियां देने के आरोप में एफआईआर दर्ज की गई है। इनके खिलाफ एफआईआर हो गई है क्योंकि ये इन्होंने धार्मिक भावनाओं को भड़काने की कोशिश की है। इस, इस मामले पे इनको गिरफ्तार कर लिया गया है। हम देखेंगे पोस्ट में लिखा है कि लॉकडाउन में गुरुघर से मिलता था खाना, इसलिए जीवन सिक्खी धर्म को दे दिया। ईसाई धर्म नहीं छोड़ेगा लेकिन दस्तार सजाता है। तो इसने ना तो ईसाई धर्म को छोड़ा है पर सिख धर्म को अपना लिया है, क्योंकि ये थॉमस है और ये पैदाइशी ईसाई है, पर इसको लॉकडाउन में गुरुद्वारे से खाना मिलता था, इसलिए इसने सिख धर्म को ही अपना सब कुछ मान लिया, उसी को अपना लिया। तो आज की लेटेस्ट न्यूज़ ये है कि इसके खिलाफ एफआईआर हो चुकी है, क्योंकि जो इसने किया था आप सभी ने देखा था और सभी ईसाई भाइयों ने देखा था कि इसने कैसे bajindwrsingh पास्टर जी को धमकी दी थी। खुलेआम इसने धमकी दी थी कि अपना सिर काट के मेरे सामने लेकर आ, मुझसे बात कर, अपना नाम बदल दे, अ, सिख होकर ईसाई का प्रचार क्यों कर रहा है। ऐसे ऐसे इसने बहुत से अपशब्द बोले थे, जिनकी वजह से ये खुद ही अपने जाल में फंस गया, अपनी ही बातों में ये फंस गया और अभी से जेल की हवा खानी पड़ेगी, क्योंकि इसने बहुत ही बुरा बोला था और सभी ईसाई भाइयों ने इसके ख़िलाफ़ एफआईआर कर दी है। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि ऐसे लोगों को सज़ा मिलनी बहुत ज़रूरी है जो बिना किसी बात के पब्लिसिटी के लिए बोलते हैं, किसी के लिए भी बोल देते हैं, ये सब गलत है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। God bless you all.